नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल अंजलि न्यूज़ कॉर्नर में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। माना कि एक मुद्दत हो गई है उसे देखे हुए, पर किताबों पे धूल जमने से कहानी कहाँ बदलती है। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी ओर से ढेर सारी शुभकामनाएं और बधाई हो। तो चलिए शुरू करते हैं। कामयाब इंसान भले ही खुश ना रहे, खुश रहने वाला इंसान कामयाब जरूर होता है। कामयाब लोगों के चेहरे पर दो चीजें होती हैं, एक साइलेंस और दूसरा स्माइल। जीतने के लिए आपका जिद्दी होना जरूरी है। अगर आप असफलता से डरते हैं तो आप सफल होने के लायक नहीं। सही समय कभी नहीं आता है, जो समय अभी है वही सही समय है। हर तरफ अंधेरा छाए होने की दुहाई देने के बजाय अपनी आंखों पर से पट्टी हटाने का यत्न कीजिए। कई बार मन करता है हार मान लूं, लेकिन बाद में याद आता है अभी तो मुझे बहुत से लोगों को गलत साबित करना है। कोशिश करें कि सफल व्यक्ति ना बने बल्कि मूल्यवान व्यक्ति बने। जिस व्यक्ति ने कभी गलती ही नहीं की उसने कभी कुछ नया करने की कोशिश भी नहीं की। अच्छे इरादों से की गई मेहनत कभी बेकार नहीं जाती। आगे बढ़ने के लिए हमेशा अपने बनाए रास्तों को ही चुनिएगा, यही सबसे बेहतर है आपके लिए। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है भाग्यशाली रंग यानी कि लकी कलर गुलाबी यानी पिंक रहने वाला है और जो लकी नंबर है वो नंबर आठ बन रहा है आज के लिए। आज इम्पॉर्टेंट काम को अंजाम देने के बाद आपको उत्साहित महसूस होगा, लेकिन अगला लक्ष्य क्या होना चाहिए इस बात को जरा सोचकर उलझन भी हो सकती है। व्यक्तिगत जीवन में कई सारी बातों में प्रगति पाने की इच्छा आपकी प्रबल होगी, जिसके कारण जीवन में मिल रही चुनौतियों का सामना करने का निश्चय आपका जो है वो बहुत ही ज़्यादा प्रबल हो सकता है। यानी कि आप चुनौतियों का सामना करते जाएंगे और आगे बढ़ते जाएंगे, आपको कोई नहीं रोक सकता और आप अपने लक्ष्य की तरफ ज़रूर जो है आगे बढ़कर उसको हासिल अवश्य करेंगे। आज प्रभावशाली और आध्यात्मिक लोगों के साथ काफ़ी संपर्क आपके बढ़ने वाले हैं, जिससे जो है उनकी कंपनी जो अगर आप मिलेगी तो बहुत ही बढ़िया आपको लगेगा, राहत मिलेगी। उनकी बातों से आप काफ़ी अच्छा और आनंद लुत्फ उठा सकते हैं किसी न किसी रूप में, और उनके अनुभव के द्वारा कई इंपॉर्टेंट बातें सीख सकते हैं। कोई रुका हुआ आज पैसा मिलने से आर्थिक समस्याएं आपकी जो हैं वो दूर हो सकती हैं आप में से कुछ लोगों की। साथ ही अपने व्यवहार में ठहराव लाना भी जरूरी है। अपने गुस्से और चिड़चिड़ापन जैसी कमियों पर रोक लगाना होगा। फिजूल के वाद विवाद में भी ना उलझिएगा, इससे आपके लिए ही समस्याएं खड़ी हो सकती हैं।
कुछ समय बच्चों के साथ भी ज़रा स्पेंड कीजिएगा, उन्हें भी अच्छा लगेगा क्योंकि आप उन्हें अभी ठीक तरह से वक्त नहीं दे पा रहे हैं। अगर आप उन्हें वक्त देंगे तो उन्हें बहुत ही अच्छा लगने वाला है। आज आप ज़्यादा भावुक भी महसूस कर सकते हैं। जिन कठिनाइयों से आप जूझ रहे थे उनको दूर होता देख खुद के प्रति पॉजिटिविटी निर्माण कर पाएंगे और दूर की सोच रखकर भविष्य संबंधित बातों पर भी ज़्यादा गौर किया जाएगा आज के दिन। परिवार में से कोई आपका प्रेरणा स्थान बना रहेगा जिससे आपको प्रेरणा मिलेगी और आप उसको देखकर आगे बढ़ेंगे। खुद को ज़रा बिजी रखने के लिए आप कुछ नई इंफॉर्मेशन हासिल करने में भी समय स्पेंड कर सकते हैं, तो ज़रूर करें और रचनात्मक कार्य में भी इंटरेस्ट लीजिएगा। नज़दीकी दोस्तों के साथ किसी गंभीर विषय पर, मुद्दे पर विचार विमर्श होगा जिसके काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव रिजल्ट आपके सामने आ सकते हैं। आज नेगेटिव परिस्थितियों में भी अपना मनोबल और आत्मविश्वास मजबूत बनाकर रखिएगा। रुपए पैसों के लेन देन संबंधी कोई भी गतिविधियां जो हैं आज स्थगित रखना ही उचित रहेगा। दूसरों की बातों और अफवाहों पर प्लीज ज़्यादा फोकस मत कीजिएगा। अफवाहें हैं बस, लेकिन इसे असलियत मत समझिएगा, याद रखिएगा इस बात का। इसी के साथ ही आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं बिजनेस और कैरियर की। आज व्यवसायिक मामलों में कोई भी फैसला बहुत ही ज़रा सोच समझ कर लीजिए। किसी के साथ भी व्यापारिक मुद्दे पर बातचीत करते समय पहले उसके बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करें और उसको देखें। नौकरी पेशा लोग फाइनेंस से जुड़े कार्य को बहुत ही सावधानी पूर्वक करेगा, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना होगा। काम की जगह जो उच्च स्थान आपने प्राप्त किया है, इसी स्थान को कायम रखने के लिए अधिक फोकस करना आपके लिए बेहद ज़रूरी है आज के लिए। तो आप इस पर ज़रूर फोकस कीजिएगा ताकि आपका जो स्थान है वो बना रहे, आप डगमगा ना पाएं। साथ में आज व्यवसायिक कार्य में स्थिति अभी सामान्य ही रहेगी, जैसा कि सितारे कह रहे हैं। धैर्य और संयम रखकर उचित समय का इंतजार भी कीजिएगा। कोई भी फैसला तुरंत ना लें, पहले जरा उसके बारे में सोच विचार जरा कर लीजिएगा। आज ऑफिस का माहौल जो है काफी ज्यादा अनुकूल बना रहेगा। साथ में ऐसे सितारे ये भी कहते हैं कि काम की जगह सहकर्मियों के साथ विचार ना मिलने के कारण वाद विवाद भी हो सकता है, जिसके कारण जो है काम की प्रगति में बाधा आ सकती है, काम धीरे चल सकता है या कोई रुकावट आपको देखने को मिल सकती है। तो इसलिए आपको ज़्यादा वाद विवादों में नहीं पड़ना है, इसलिए इस चीज़ का आज के दिन ध्यान भी रखना बेहद ज़रूरी होगा आपके लिए। तो ये बात कर ली हमने अभी बिजनेस और कैरियर की, तो अब आगे बढ़ लेते हैं और बात करते हैं आज के लव लाइफ के बारे में। लव लाइफ कहती है कि जीवन साथी और परिवार वालों का सहयोग जो है, साथ है, वो सलाह आपके लिए बेहतरीन साबित होगी। यानी कि अगर आप उनके सहयोग के साथ मिलजुल कर कोई फैसला लेते हैं तो ज़्यादा बेहतर रहेगा और आप तनाव मुक्त होकर कार्य पर ज़्यादा फोकस भी कर पाएंगे।
पार्टनर के और आपके विचारों में क्या फ़र्क है, क्या अंतर है, इस बात को जान लेने की आवश्यकता होगी आपको और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अपनी भावनाओं पर काम करने की ज़रा कोशिश करें। नए व्यक्ति के आ जाने से रिलेशनशिप संबंधी बातों में भी समाधान प्राप्त हो सकता है। साथ ही परिवार के साथ मनोरंजन और हास परिहास में भी समय आपका स्पेंड हो सकता है, बहुत बढ़िया रहेगा। प्रेम संबंधों में भी आपसी नज़दीकियां और एक दूसरे के प्रति विश्वास की भावना बढ़ती नजर आएगी, यानी कि आप दोनों में जो है विश्वास बढ़ता नजर आएगा पहले के मुकाबले, और आप एक दूसरे के साथ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करने के भी कोशिश में लगे रहेंगे। जो लोग अभी रिलेशन में हैं, जिनकी शादी नहीं हुई है, तो उनकी शादी भी जल्दी हो सकती है, तो इस बात का ज़रा ध्यान भी रखिएगा। अब आगे बढ़ लेते हैं लव लाइफ के बाद अब बात करते हैं आज की स्वास्थ्य के बारे में। तो स्वास्थ्य आज आपके बारे में कहता है कि काम के साथ साथ अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना बेहद ज़रूरी होगा आपके लिए। इस समय सुरक्षा संबंधी नियमों का भी पालन करनी होगी, बिल्कुल भी अवहेलना मत कीजिएगा इस चीज़ का। पानी का अधिक मात्रा में उपयोग करना आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। शरीर में बढ़ती गर्मी तकलीफ का कारण बन सकती है। ठंडी तासीर वाली चीज़ों का सेवन करना होगा आपको। स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही मत बरतिएगा, व्यर्थ का तनाव ना लें, क्योंकि इसका नेगेटिव असर आपकी कार्यक्षमता पर भी पड़ सकता है। इसलिए फिजूल की बातों में वक्त अपना ज़ाया मत कीजिएगा, ध्यान रखिएगा। अब स्वास्थ्य के बाद अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो विशेष उपाय आज आपके बारे में कहता है कि आज आपको श्री दुर्गा कवच का पाठ अवश्य करना चाहिए। इससे जो है पॉजिटिव ऊर्जा आपके इर्द गिर्द बनी रहेगी और आपको कोई भी नेगेटिव ऊर्जा छू नहीं पाएगी। और हाँ, अपना विश्वास जो है अपने इष्ट देव पर बनाकर रखिएगा, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं होगी फिर। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छे लगे हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना।